Class 8th का एक्सरसाइज 3.4 हम शुरू कर रहे हैं। बाकी आपने पीछे का सब देखा हुआ है, कुछ बचा हुआ नहीं है इस एक्सरसाइज में पीछे की में। तो यहाँ पे जो बात चल रही है हमारी वो है यहाँ पे S T A R T. अब से स्टार्ट का हो, लेकिन यहाँ पे इन्होंने इसके नाम को डिनोट किया हुआ है, ठीक है। Is a trapezium in which S T parallel S R if angle S is equal to 50 degree and angle T 50 degree, find the other two angles. हमें ये टू एंगल्स यहाँ पे दिए हुए हैं और ये टू एंगल्स हमको फाइंड करने हैं। इसी तरीके से इस वाले में है, इस तरीके मतलब कुछ तरीके सेम से क्वेश्चन है। तो आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए इसके बारे में, बैकग्राउंड के बारे में। बुक्स आप परचेज कर लें प्लीज़, रिक्वेस्ट है आप लोगों से। हाँ, ट्रेपेजियम के बारे में लिख रहा है तो एक quadrilateral in which one pair of the opposite side are parallel is a trapezium. जिसके वन पेयर यानी एक जोड़ा पूरा वो क्या होगा, अगर पैरेलल है अपोजिट साइड का तो उसको हम क्या बोलते हैं, ट्रेपेजियम। यहाँ पे इन्होंने दिखा रखा है कि पी क्यू आर एस एक ट्रेपेजियम है because P Q S R के पैरेलल है, पी क्यू एस आर ये जो डबल लाइन दिख रही है ना आपको, इसको बोलते हैं पैरेलल, ये डबल लाइन है, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखोगे टाइप्स ऑफ ट्रेपेजियम दिख रहा है, ये देखिए टाइप्स ऑफ ट्रेपेजियम है। उसके बाद आइसोस्केल्स है trapezium. A trapezium in which non parallel side are equal, जिसकी जो है पैरेलल साइड नहीं होके नॉन पैरेलल साइड जो है क्या होती है, इक्वल है। पैरेलल ये है और इक्वल ये है। Is called a isosceles trapezium. In trapezium P Q R S, जहाँ पी क्यू एस आर के क्या है, पी क्यू एस आर के पैरेलल है एंड पी एस जो है वो क्यू आर के इक्वल है, जिसको बोलेंगे आइसोस्केलस ट्रेपेजियम। राइट ट्रेपेजियम क्या होता है, a trapezium that is two right angles, यानी जिसमें टू राइट एंगल, यहाँ पे भी 90 है एंड यहाँ पे भी 90 है, टू नाइन्टीज एंगल यहाँ पे दिए हुए हैं, इसको हम बोलेंगे, अ, two right angle of trapezium. Okay, उसके बाद काइट है, और काइट को आप देख, काइट जो है एक quadrilateral which two pair of a adjacent side, ठीक है, जिसमें जो है दो पेयर होंगे इसके एडजेंट साइड के, the same length is a kite, इसमें सेम लेंथ के, अ, टू पेयर्स होते हैं, जैसे कि पी एस होता है पी क्यू के, एस आर होता है क्यू आर के। जहाँ भी काइट की बात होगी, मैं आपको दोबारा से याद दिला देना चाहता हूँ कि जहाँ पे काइट की बात होगी, जहाँ पे काइट आपको दिखाई देगा, वहाँ पे आप ये कंडीशन अप्लाई करेंगे कि P Q is equal to होगा पी एस के, यानी ये वाली साइड इस वाली साइड के, ये वाली साइड इस वाली साइड के। ध्यान रख लेना आप इस बात को, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ प्रॉपर्टीज़ दे रखी हैं काइट्स की कि क्या डायगोनल्स होते हैं। हाँ, अक्सर देखा है आपने जैसे ट्रेपेजियम होता है ये टू साइड्स मिला के 180 करनी है आपको, कुछ मत समझिए। वैसे तो बाबू अल्टरनेट इंटीरियर होता है और आ, बा, आ, क्या बोलते हैं, दोनों का अपोजिट एंगल्स होता है और तुम्हारे कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स होते हैं। पैरेलल्स में बहुत सारी कंडीशंस हैं, पर आई थिंक मुझे लगता है अभी आपको इतना नहीं समझ में आएगा। तो कुल मिला के बात सिर्फ इतना देखना है आपको कि जहाँ भी टू एंगल्स आपको दिखेंगे, ये जो टू साइड है ना, ये वाली जो टू साइड है, इन टू साइड को मिला के, टू एंगल्स को मिला के 180 होना चाहिए, ठीक है। तो आप एक्सरसाइज की तरफ चल रहे हैं, बहुत ही मज़ा आने वाला है, बहुत ही आसान एक्सरसाइज है, प्लीज़ पूरा देखिए, ठीक है। तो एक्सरसाइज 3.4 और क्वेश्चन नंबर हम फर्स्ट की बात कर रहे हैं। मैंने यहाँ डायग्राम ये बना लिया है, ठीक है। तो ध्यान देखेंगे यहाँ पे star S T A R is a trapezium in which S T जो है हमारा वो है पैरेलल किसके, आर ए के। क्या मतलब है इसका कि ये वाली लाइन इस वाली लाइन के पैरेलल है। पैरेलल समझते हो, यानी कि जिनके बीच में क्या हो, इक्वल डिस्टेंस हो, जिसके बीच में इक्वल डिस्टेंस हो। आर और एस के बीच में ऑलवेज, इस इन दो लाइनों के बीच में ऑलवेज इक्वल डिस्टेंस हो। इक्वल डिस्टेंस समझते हो, इसमें बराबर दूरी हो, ठीक है, कभी भी इनकी दूरी कम नहीं होती। जैसे कि रेल की पटरियाँ आपने देखा है, वो ऐसे ऐसे घूम के जाती हैं, हमेशा ऐसे ही जाती हैं, उनके बीच में क्या होता है, ऑलवेज डिस्टेंस। अब ये मत कहना जी हमने तो ऐसे कट करके भी देखा है, अरे वो पास करने के लिए होती है, वरना तो ऑलवेज वो लाइन जो एक दूसरे को कभी भी इंटरसेक्ट नहीं करेंगे, मतलब एक दूसरे को कभी भी टच नहीं करेंगे, ठीक है, उनको बोलते हैं पैरेलल लाइंस, ठीक है। यहाँ पे एंगल एस जो है हमारा वो क्या है हमारा 50 डिग्री, और एंगल टी जो है हमारा वो क्या है हमारा 50 degree. Find two, find other two angles, हमको क्या है अदर टू एंगल्स फाइंड करने हैं। वी नो कि angle seven, sorry angle R और एंगल ए जो है हमारा वो दोनों नहीं पता है हमको, तो हमको फाइंड करने हैं। फोर ही तो एंगल है, ठीक है। देखिए पैरेलल लाइंस के लिए तो वैसे वास्तव में ऐसे पढ़ा जाता है इस तरीके से, तो ये वाला जो एंगल होता है और ये वाला एंगल जो है इक्वल होता है, जिसको हम बोलते हैं अल्टरनेट इंटीरियर एंगल, और ये पूरा 180 होता है। तो यदि कुल मिला के आपको इतना याद रखना, मैं पहले ही बता बचा दूँगा आपको, अंदर के जो टू एंगल्स हैं उनको आप ऐड करो 180 होने चाहिए। ये जो ऐड करने चाहिए कितना आना चाहिए, 180 आना चाहिए। तो ज़रा ध्यान देंगे, एंगल आर और एंगल एस को आप ऐड करो तो कितना आना चाहिए, 180 आना चाहिए। हाँ, क्यों आना चाहिए, कैसे आना चाहिए या थोड़ा
यहाँ पे आप देखेंगे एंगल आर की जो वैल्यू है हमारी वो हमको नहीं पता है। एंगल एक्स की वैल्यू क्या है, पचास है। कैसे पता चला, लिखा हुआ है, दिया हुआ है। वन एट्टी, फिफ्टी इधर है, इधर जाके माइनस के हो जाएंगे। आर is equal to हो जाएगा वन एट्टी माइनस के फिफ्टी, तो एंगल आर is equal to कितना हो जाएगा, one thirty. And then second same angle A plus angle T is equal to one eighty. Angle A हमको नहीं पता है, angle T fifty is equal to one eighty, angle A is equal to कितना हो जाएगा, वन एट्टी माइनस के fifty, angle A is equal to क्या हो जाएगा, वन थर्टी।
ठीक है, मैं फिर आपको बता दूं कैसे पता चलती है हमें कि ये वाली वैल्यू इसकी इक्वल है। मान लेते हैं ये हमारा 50 है। आपको ये बात पता होना चाहिए कि एक लाइन पे बने हुए एंगल 180 के होते हैं और 50 में से अगर 180 माइनस होंगे तो कितना बचेगा, 130। ये 130 है तो ये भी 130 होता है, बिकॉज क्योंकि अल्टरनेट इंटीरियर एंगल कहते हैं। तो ये वैसे भी हो सकता था, लेकिन छोड़ो, आप अभी उस बात को नहीं समझेंगे। हम सेकंड क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखिए सेकंड क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा, ये देखिए सेकंड क्वेश्चन। हाँ, in a trapezium M U S T T S M Q M U के पैरेलल हैं। The perimeter of the trapezium is the 48 centimetre if one of the parallel side is twice the other and the sum of the two non parallel side is 21 centimetre. Find the two parallel sides. देखेंगे, ऐसे तो बहुत आसान क्वेश्चन है, बहुत ही ज़्यादा। मैं यहाँ डायग्राम इसका ड्रॉ कर लेता हूँ। आई थिंक आपको सीधा दिख रहा हो। ये देखिए, ये हो गया टी एस एम यू, ठीक है। तो यहाँ पे जो हमें बुक्स में दिया हुआ है वो क्या दिया हुआ है कि इसका जो सेकंड नंबर का क्वेश्चन है इसमें दिया हुआ है हमको क्या, एक तो हमको दिया हुआ है कि इसका जो पेरीमीटर है, कंप्लीट पेरीमीटर। अब पेरीमीटर क्या होता है अगर आप लोगों ने जानते हो, हाँ, पेरीमीटर तो आई थिंक आप जानते होंगे, नहीं जानते तो मैं बता देता हूँ। सम ऑफ ऑल साइड, 1 2 3 4, इन सारी साइडों को अगर आप ऐड करोगे तो 48, यानी ऐसा समझिए एक रस्सी आपने यहाँ से पकड़ी और उस रस्सी को ऐसे लगे, ऐसे लगे, ऐसे लगे, ऐसे लगे, जितनी रस्सी टोटल लेंथ होगी रस्सी की, जितनी लंबाई होगी उसको हम बोलते हैं पेरीमीटर। ओके, आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा, वैसे आपको पता होगा, मुझे पता है बात। तो टी एस पैरेलल है एम यू के, ये पैरेलल का साइन है, मैं आपको बता चुका हूँ। पैरेलल का मतलब मैं आपको फिर बता चुका हूँ कि टी एस और एम यू जो बीच में जो इंटरसेक्ट नहीं करती हूँ आगे जाके। ओके, कह रहा था one of the parallel side, यानी one of the parallel side, कोई सी एक पैरेलल साइड, ये छोटी है बड़ी थोड़ी सी है ना, तो one of the parallel side twice the other of the sum of two non parallel side is 21 centimetre. क्या कहना चाह रहा है? ये कहना चाह रहा है कि जो एक पैरेलल साइड है यानी कि टी एस जो है उसको हम लेट कर लेता हूँ, लेट मतलब मानना होता है अपनी मर्जी से, एल ई टी, ठीक है। तो इसको हमने मान लिया एक्स। वो कह रहा है कि वो दूसरी लाइन जो है पहली लाइन से पैरेलल से वो ट्वाइस है, ट्वाइस मतलब डबल है, मतलब इस पर एक्स रुपये है तो इस पर कितने हैं, टू एक्स रुपये, ओके। और बाकी जो नॉन पैरेलल साइड है यानी कि कौन सी, टी एम, सॉरी मैंने मिस्टेक किया यहाँ पे, कौन सी पैरेलल, टी एस है ना, हाँ, तो टी एम जो है और प्लस एस यू, उन दोनों को अगर ऐड कर रहे हैं तो वो कितना आ रहा है, 21 आ रहा है। ये तो कहीं नहीं लिखा, अरे लिखा है sum of two non parallel side, non parallel side जो पैरेलल नहीं है वो क्या है, 21। Find the two parallel side, हमको टू पैरेलल साइड फाइंड करनी थी। तो टी एम और एस यू 21 लिखा हुआ है यहाँ पे, और ये हमें इस तरीके से वी नो वेरी वेल जो पेरीमीटर होता है वो होता है सम ऑफ ऑल साइड होता है, सम ऑफ ऑल साइड होता है। तो यानी कि कहने का मतलब टी एस को ऐड करना है हमको एस यू में और एम यू को ऐड करना है हमको एम टी में, यानी कि T S S U U M M T. अब आप एम टी लिखो या टी एम लिखो, टी एस लिखो या एस टी लिखो, एस यू लिखो या एस यू एस लिखो, यू एम लिखो या एम यू लिखो, कोई मतलब नहीं, लाइन एक ही होती है। हम कह रहे हैं पेरीमीटर कितना है, 48। कैसे पता चला, हमको दिया हुआ है यहाँ पे, दिख रहा है आपको। तो टी एस की वैल्यू क्या है, एक्स, S U and S U और टी एम दोनों को मिला लेते हैं तो कितना होता है, टी एस और एम यू को मिला लेते हैं तो क्या होता है हमारा ट्वेंटी वन। तो M U sorry T M and S U को मिला लेते हैं तो कितना होता है ट्वेंटी वन, इन दोनों को मिला के ट्वेंटी वन और एम यू की जगह पे टू एक्स। फोर्टी एट इधर आगे किसका हो जाएगा ट्वेंटी वन माइनस के ट्वेंटी वन हो जाएगा, टू एक्स और एक एक्स कितना हो जाएगा थ्री एक्स हो जाएगा। तो एट में से वन जाएंगे कितना होगा सेवन, एट में से वन जाएगा कितना हो जाएगा सेवन, और फोर में से टू जाएगा कितना हो जाएगा टू, इजकल टू कितना हो जाएगा थ्री एक्स। थ्री को उठा के ले जाएंगे कितना हो जाएगा twenty seven upon three, three nine जा ट्वेंटी सेवन। तो एक्स, तो एक्स की जो वैल्यू है हमारी वो क्या आ गई नाइन, यानी कि एक लाइन तो आ गई हमारी पैरेलल, और दूसरी लाइन क्या थी हमारी, दूसरी लाइन यानी एम यू जो थी हमारी वो थी टू एक्स, टू एक्स समझते हो, टू एक्स के लिए कितना होगा नाइन, नाइन टू जा एटीन, तो एम यू कितना होगा एटीन और एक्स इजकल टू कितना होगा नाइन। तो टू पैरेलल साइड चाहिए थी हमारी, आ गई। आई थिंक आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है, बहुत ही आसान सा कॉन्सेप्ट था। मैं क्वेश्चन कर रहा हूँ फोर्थ, थर्ड में सिर्फ रीजंस लिखने हैं तो इसलिए मैंने उसको छोड़ दिया है। अगर आप थर्ड नहीं समझ पाते हैं तो फोर्थ समझ लो, कोई बात नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे लिख रहा है T U R N is a kite. अगर काइट लिख दिया तो सारी प्रॉपर्टी काइट्स की इसमें यूज़ होंगी, और काइट की क्या प्रॉपर्टी हमने भी पीछे डिस्कस किया था। वैसे मुझे उम्मीद रहती है आप यहाँ तक वीडियो पे पहुँचते ही नहीं हो, क्योंकि मैंने अगर मैं अपना टाइम पीरियड देखता हूँ तो टाइम ड्यूरेशन बहुत कम है, लोग बस दो मिनट तीन मिनट से ज़्यादा वीडियोज़ नहीं देखते। वैसे आपको पूरी देखनी चाहिए वरना कोई फ़ायदा होता नहीं। वैसे आप ये मेरी बात सुनने तक पहुँचोगे भी नहीं, लेकिन फिर भी अगर पहुँच जाओ तो वेरी गुड। तो turn is the kite of kite in which diagonal T R and N U intersect at point O, find the value of X and Y all measurement in the centimetre. Okay, यानी सारे मेजरमेंट्स जो हैं तो वो सेंटीमीटर में नहीं, वैल्यू सेंटीमीटर में दी हुई है। टी आर और एन यू एक इनके डायगोनल है और ये कहाँ पे इंटरसेक्ट करते हैं पॉइंट ओ पे। तो काइट की क्या प्रॉपर्टी है, वी नो कि टी एन जो है वो एन आर के इक्वल होगा, टी एन जो है वो एन आर के इक्वल होगा। क्यों? क्योंकि काइट कहती है, काइट की प्रॉपर्टी यही तो है। तो अगर मैं बोलूँ टी एन की वैल्यू है कितनी, टी एन की वैल्यू है थ्री एक्स माइनस के फाइव और एन आर की वैल्यू कितनी है जी ट्वेंटी टू है। तो मैं कहूँ कि three x is equal to minus के फाइव इधर जाके किसके हो जाएंगे, प्लस के हो जाएंगे। तो अगर आपको नहीं दिख रहा है तो ट्वेंटी टू प्लस के फाइव, तो three x is equal to twenty seven और x is equal to twenty seven upon three. Three कहाँ से आया, ये इंटू में इधर आके डिवाइड में हो गया, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, तो एक्स इज इक्वल टू कितना हो गया नाइन। तो एक एक्स की वैल्यू तो निकल के हमको फाइंड क्या करना है, find the value of X and Y. अब नीचे आ जाएं, वी नो कि टी यू जो होगा वो भी यू आर के इक्वल होगा, क्योंकि ये भी काइट की प्रॉपर्टी पीछे मैंने आपको बताया था, नहीं तो आप बुक ले लीजिए उसमें देखिए, नहीं तो मेरी इस वीडियो को रिवर्स करके देख लीजिए, ठीक है। आई थिंक आपको समझ में आ जाएगा। यू आर कितना हो जाएगा सेवन वाई माइनस के टू, माइनस टू है, कैसे पता चला, इसकी वैल्यू थर्टी थ्री, इसकी वैल्यू सेवन वाई माइनस के टू, माइनस के टू इधर आके किसके हो जाएंगे प्लस के, इधर आके किसके हो जाएंगे प्लस के।
सेवन वाई इधर नीचे लेके आएँगे। थर्टी फाइव हो गया अपॉन सेवन, सेवन फाइव से कितने होते हैं, तो वाई की वैल्यू क्या आ गई फाइव और एक्स की वैल्यू कितनी आ गई नाइन। तो बहुत आसान बात है। अगर आप आगे के क्वेश्चन देखना चाहते हो तो देखिए, आप इसे बिना करे भी सॉल्व कर सकते हो। देखो ये जो वाई है, इस पर जो बॉक्स सा बन रहा है ना, ये बॉक्स, ये नाइन्टी का है, ये नाइन्टी का है, आपको दिख रहा होगा ये नाइन्टी का है। तो ये नाइन्टी हो गया, ये नाइन्टी हो गया, वन थर्टी हो गया, तो ये क्या होगा, वन थर्टी में से इसको, वन एट्टी में से इसको माइनस कर दो। या फिर आपको ये बात भी तो पता होनी चाहिए, क्वेश्चन नंबर फाइव है, सॉरी जैसे मैं थोड़ा जल्दी से बना रहा हूँ। ये नाइन्टी है हमें पता है, ये नाइन्टी हमें पता है, ये वन थर्टी हमें पता है, और ये एक्स है, और ये है हमारा के, ये हमारा सी, ये हमारा पी, ये हमारा आई। तो वाई की वैल्यू तो नाइन्टी है। कैसे वाई की नाइन्टी है? अरे आप देख रहे हो इस क्वेश्चन में वाई की वैल्यू भी पूछी है, तो वाई यहाँ पे है तो वाई नाइन्टी है। क्यों नाइन्टी? क्योंकि यहाँ बॉक्स लग रहा है, नहीं तो एक दो सौ से माइनस कर लेना, मैंने आपको बताया ये दोनों कर सकते हो, ठीक है। आपके पीछे वाला कॉन्सेप्ट फेल हो रहा है, अरे वो अलग बात है, ठीक है। देखिए तो यहाँ पे इन तीन, तीनों को ऐड कर दो, चारों को, angle K, angle C, angle P, angle I is equal to कितना हो जाएगा हमारा वन सॉरी थ्री सिक्सटी, क्योंकि फोर एंगल्स का सम क्या होता है थ्री सिक्सटी होता है। के कितना है हमारा वन थर्टी, ये कितना हमारा नाइन्टी, सॉरी ये नहीं पता हमको एक्स है तो ये नाइन्टी है, ये भी नाइन्टी है, नाइन्टी और नाइन्टी कितना होता है वन एट्टी होता है ना भाई, ठीक है। और ये वन थर्टी है इधर जाके, तो नाइन्टी नाइन्टी यानी वन एट्टी माइनस थ्री सिक्सटी में से तो कितना वन एट्टी और वन एट्टी में से थर्टी जाएंगे कितना हो जाएगा फिफ्टी बचेगा क्या, ठीक है। तो आप एक बार कर लेंगे, ठीक है। सेम क्वेश्चन है ये भी एंड ये भी, ठीक है। आपकी एक्सरसाइज कंप्लीट होती है और नेक्स्ट एक्सरसाइज क्या नेक्स्ट चैप्टर ही चलेगा। हालांकि मेरे पास अभी उसके लिए कुछ सामान नहीं है, वो प्रोटेक्टर ये वो चाहिए, बट मैं कर लूँगा उसकी व्यवस्था। आप तब तक इसको अच्छे से पढ़ते रहिए, ठीक है। Thank you, bye.